जाहेंद दोस्तों आपके अपने यूटूब चैनल ओनलाइन फोरम पर आप सभी का एक बार फिरिशे स्वागत है तो दोस्तों आज की अपडेट है इंडियन आर्मी की तरप से तो देखें दोस्तों आर्मी एड़कॉर्टर एसी सेंटर साउथ टू एसी और नौथ टू एस इने ग्रूप C की वैक एंचि निकाल लिया दोस्तों काफी बढ़िया वैक एंचि होने वाली है देखें यहां पर आपको बारबर की MTS चोकीदार फायरमेन इस तरह की वैक एंचिस देखने को मिल जाती हैं 500 के आस पास दोस्तों यहां पर पोस्ट निकाली गई है और दोस एंचिन फारम को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं तो पूरी जानकार स्टैप पस्टैप इस वीडियो में देने वाले हूं स्किप बिलकुल भी मत कीजिये और दोस्तों एंड तक इस वीडियो में बने रही है लेकिन दोस्तों वीडियो स्टाट करने से पहले अगर आपने आप और यहां पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी जैसे एक सब सूपर लिखा हुआ है गौर्वर्वेंट ओफ इंडिया मिनिस्ट्र ओफ टिपेंस एसी सेंटर साउथ टू एची अब इसके बाद एकि दोस्तों सबसे पहले यहां पर आपको दिये गए हैं अलग लग की जानकार यहां पर दीगी है आपको यहां पर कुक की MTSC यानि की चोकिदार की टिम स्मित की EBR के लिए बारबर की और कैंप गार्ड की माली गार्डनर मैसेंजर की वैकेंशी दिखाई जाती है तो दोस्तों जैसे कि हम बात करते हैं सबसे पहले तो देखे दोस्तों यहा बात करते हैं यानि कि AAC Center North की बात करते हैं तो यहां पर भी आपको फायर मैंड की ड्राइवर की कि वैकेंशी देखने को मिल जाती है जो कि 249 यानि की दो सब्सक्राइब यहां पर दिया हुआ है नंबर और पोस्त के साथ आपका पेस्केल भी दिया हुआ हुआ और दोस्त तो डिस्क्रिप्शन में देएगे लिंक से इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करके ले सकते हैं आगे चल कर देखे दोस्तों यहां पर आपको और भी ज्यादा जानकारी मिल जागी देखिए आपको अलग-लग वैकेंशी का ब्रेकप दिया हुआ है अलग-लग नेम ओप स् तो टिन स्मिट के लिए दोस्तों आपको जो दस्वी पास पर टोना चाहिए और जो ट्रेड है इसकी जानकारी होनी चाहिए इसी तरह से आगे चल कर बार बर, कैंप गार्ड, MTS, मैसेंजर, चोकिदार, स्टेशन ओफिसर, लग-बग जो दोस्तों सभी वैकेंशी जो दस् बेस पर ही निकाली गई है इसके बाद अगर फायर इंजन ड्राइवर की बात करते हैं तो आपनों आपको बता दू यहां पर आपका जो फिजिकल टेस्ट भी होगा फिजिकल टेस्ट की जानकारी आपके आपर दीगी है आप आसानी से वीडियो को पोज़ कर पढ़ सकते ह है अब इसके बाद आगए चल कर देके दोस्तों डीज की बात करते हैं तो दोस्त आपके जो मर है वह 18 साल में 30 साल के बीच में होनी चाहिए लेकिन आगे चल कर देखिए scheme of exam की बात करते ही था पर आपका जो एक्जाम है वो चार पार्ट्स में होगा जर्नल intelligence इसके बाद awareness इंगलिस नमारिकल अप्टिटूड टोटल जो दोस्तों आपसे डेट से जर्नल अवेरनस इंगलिस नमारिकल टूट का सलेबस यहां पर दिया हुआ है आपका सलेबस जैसा कि मैंने बताए दसवीबस पर रहेगा तो आप यहां पर अपना सलेबस भी देख सकते हैं साथ ही दोस्तों यहां पर देखिए आगे चल कर आपको बताया गया है कुछ इंपोर्टेंट कंस्ट्रक्शन यहां पर दिये गए है जैसी का आप अपना जो अप्लिकेस लेटर है उसका में इन विलप होगा उसके बार अप्लिकेशन फॉर दिपोस्ट अपलिक के अब जिस पोस्ट के लिए अपले करना चाहते उस पोस्ट का नाम यहां पर तो उसका कोई भी नमबर आपको नहीं दिया जाएगा अगर आपका अप्लिकेस लेटर कटाप पाएगा इनकम्प्लिट पाएगा उस पर आपके साइन नहीं पाए गई और दोकुमेंट से ब्डबड़ पाई गई तो दोस्ता आपका जो फोर में वो रिजक्त हो सकता है अ हाला कि दोस्तों application form काफी बड़ा है लेकिन दोस्तों आपको पूरा जो application form और वो फिल नहीं करना है जैसे का आगे चल कर आपको यह income mandate certificate देखने को मिलता है तो अगर आप ews category बिलोंग नहीं करते हैं तो ही आपको fill करना है तो दोस्तों अगर आप कुछ और भी certificate देखने को मिल जाएंगे जैसे कि यह एक्सरिश्मन का certificate है तो अगर आप एक्सरिश्मन नहीं है तो यह आपको certificate नहीं बेजना है OBC Candidates का certificate यह पर दिया हुआ है अगर आप OBC कटेगरे से बिलों करते हैं तो यह certificate आपको send करना है अद्वरण यह certificate आपको send नहीं करना है यहापर आपको सिंगने सर करने होगे और यहापर simply आपको अपने detail डाननी होगी अब इसके बाद यहापर देखिया आपका admit card दिया हु होगी और दोस्तों इसके बाद column नमर एक जो यहापको फिल नहीं करना है column नमर दो में आप अपना नाम लिखेंगे आपके फादर Riesband का नाम आपकी डियो भी यह भी निमर चार भी आपको फिल नहीं करना है इसके बाद पांच भी फिल नहीं करना अच्छा और दोश्टो यहाँ पर देखी signature आपको करने रहेंगे तो दोस्तों इस तरह जो आप अपना admin card फिल कर सकते हैं और इसके बाद देखिए आपको एक और certificate दिया हुआ है जो को disability category का है अगर आप disability category बिलोंग करते हैं तो यह certificate आपको फिल करना है अदरवाज यह certificate आपको फिल नहीं करना है त तो दोस्तों आपका जो application का जो cover होता है यानि आपका जो लिफाफ़ा होता है जिसको हमें envelope बोलते हैं उसका जो process यहाँ पर दिया हुआ है percentage in matriculation और equivalent यानि कि आपके जो details है वो आपको यहाँ पर फिल करने होगी यहाँ पर तो देखिश्व से पहले आपको जो आपर आप send करना चाहते उसका नाम लिखेंगे यहाँ पर खुझ का जो signature है वो करना होगा यहाँ पर दोस्तों सामने वाला का address यानि इनि जिसे के पास आप send करना चाहते हैं वह address लिखेंगे दोस्तों आपको description दिया हुआ है आप description देख सकते हैं यापर post का नाम लिखना होगा और द दोस्तों यहां पर देखिए आपको जो है अपनी टिकट लगानी होगी यहां पर देखिए दोस्तों यह थोड़ा कंफूजिंग पॉइंट है तो यह मैं आपको किलर कर देता हूं यहां पर सबसे पहले देखिए यहां पर आप मांगा गया परसेंटेज लिखने होगी आपके अगर परसेंटेज पचास तक है तो आप रैडिंग का यूज़ करेंगे पचास से साथ के बीच में तो बिल्व इंक का और अगर साथ से यानि कि 61 से उपर आप बलैकिंग का यूज़ करेंगे तो दोस्तों यह जो इंक वाल सिस्टम में य आपका का अटरश दिया वा प्रोपको यह ऊपर साउ ज records ऊब चाहिएर आंपके चाहिए या Еще बाद आप को अपना नाम लिखनए होगा आपके मांद दोस्तों मांद बोड़ल र्यांठ यहां पर लिखा हो है फंक्सिनल कंड़ सालह होने चाहिए इस बाद आपका अधर काड की नमबर विए आपका अधर काड की जो फोटोगोपी है वो भी आपका टैस करने होगी आपके फादर का नाम आपकी डेट वबर्थ दोस्थ आपके जो डेट वबर्थ है आपकी दस्वी की यहाँ पर कोपी कर सकते हैं अपने दस वी की है या पिर आईटी की है जो की है आप यहाँ पर फिल करेंगे आलागा दोसे पहले आपको यहाँ पर लिखने होगा इसके बाद यह पर दस यूर बार वी लिखेंगे college या फिस school का नाम लिखेंगे board का नाम लिखेंगे कितने percentage आई और remarks में दोस्त आप subject लिख सकते हैं या पर division भी लिख सकते हैं gender आप मेल आप ही मेल लिखेंगे category आप किस category से belong करते हैं वो यापर mention करेंगे अगर आप एक सुरीज में हैं तो उसकी जानकर आपके फिल करने होगी आपके जोडोकुमेंट से यानि कि आपके जोएनोसी है आपके discharge book है आपका PPO book है वो आपको टैस्ट करना होगा इसके बाद कोलम नुमर 15 अगर आप पीएज कंडिडेट है तो यह आप फिल करेंगे टाइप ओडिसेबलेटी लिखेंगे परसेंटेज लिखेंगे और दोस्तों उसका जो सर्टिफिकेट है वो अटेस्ट करेंगे सर्टिफिकेट दोस्तों आपने नीचे चल कर डिस्कस किया था वो यह सर्टिफिकेट आपको टैस्ट करना होगा अगर आपने एक्सचेंज बे रेजिट्रेशन करा रखा है तो उसके नमबर नाम लिखेंगे और दोस्त अगर आप सेंटर और गोर्वेंट के आपको यहां पर जो है अपने स्टेशन जो है प्रिफरेंस देनी होगी यह अगर आपको सेलेक्शन होता है तो आपके पहले इस च्वाइस क्या रहेगी जो स्टेशन चाहिए उनकी जानकारी आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन में मिल जाएगी आप ऑफिशियल आपको डालना होगा नंबर ऑफ सेल्फ जो है कोपी जो आपने डाली है और अपने कार्ड यहां पर दिये हुए वह दोनों इसके साथ टैच करने और फिल करके दोस्तों इस तरह आप अपना अप्लिकेशन फोर्म पिल कर सकते हैं बिलकुल आसां सा और बिलकुल एजी साब का अप्लिकेशन फोर्म है रियल जो अप्लिकेशन फोर्म हो सिरफ दो पेज का है जैसके मैंने बताया था बाकि जो है आप अपने कैटाइगरी हिसाब से इन सर्टिफिकेट को फिल करेंगे तो दोस्तों यह थी पूरी जानकारी अगर आप इलिजीबल है तो अपलाई कर स सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में जल्दी मिलते नई वीडियो में नई अपडेट के साथ तब तक के लिए जय हिंद जय वारत